हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, 4 अप्रेल 2019 की प्रिलिम्प्स अप्रिटर स्रीज में आपका स्वागत है सबसे पहले देखते हैं आज गी हमारी क्यूसन, फिर देखते हैं आज गी हमारी न्योज पहला क्यूसन है, वो ऐ है स्पेस डेर्प्स के बारे में तो हमें स्पेस डेर्प्स के बारे में दो स्टेर्टमेंट दिये गए हैं इसके बारे में बताना, स्टेर्टमेंट का मतलब होता है जो स्पेस में कच्रा होता है या पर जो भी सैटलाइट हो गते हैं पुराने या जो खराब हो गया हो ऐसी कोई भी resource या ऐसी को capability नहीं है जो कि space में जो कच्रह है इसको track कर सकती है हमें पूछागा है यहाँ पर character statement कौन सा है तो एक बार आप सोचिए कि इसका सही answer क्या हो सकता है क्योंकि हमने इसके बारे में देखो discuss भी गया था अभी तो एक बार सोचना हो इसका जो सही answer है वो यहाँ पर हो जाएगा C कि जो natural और artificial दोनों हित्या का जो कच्रह होता है वो actually space derives के नाम से जाना जाता है इसी के साथ यहाँ पर second statement भी सही है कि भाई इसरों के पास अभी तेग ऐसी कोई भी capability नहीं है कि वो space में जो कच्रह इसको track कर सकता है तो इसका answer हो जाएगा C next question है वो आपके सामने orbital derives के बारे में है orbital derives है वो क्या होता है तो देखो अगर आपको बताओ मैं orbital derives का मतलब होता है कि all man-made objects in orbit in the earth which no longer serve a useful purpose मतलब कि जो earth के orbit है इसके आसपा चकर लगा रहे हैं और man-made object है especially धानक ना man-made object है चो earth के चार और earth ने कुछी important काम के लिए बेज़े हो बट अब वो कोई भी useful काम के लिए नहीं कर रहे है जैसे example है लोग कि India ने कोई satellite launch किया उसका time period था 5 साल पांच साल के बाद उस satellite ने काम करना बंद कर दिया तो वो एक तरी से waste ही हो आना कच्रा ही तो हुआ तो वो आ जाएगा orbital derivatives के बारे में तो इस कांचर है वैसे सही है वो A होगा बाकि देखो UPSC घुमा फिरा के कुछ भी दे सकती है देखो जो मर्दानी martial art है न यह जो खेल है यह एक्चुली महरास्टा के एक martial art है art and culture के लियाद से important यह है जलते हैं next question के तरफ next question है वो है international space decision को लेके है पहला statement दिये गा है यहाँ पे international space decision को लेके कि यह वेर्ट का only permanent laboratory है इस्पेस में जो कि geosynchronous orbit में travel है वो कर रही है second statement यह है कि एक joint program है जो कि US, Russia, China और France और Europe का collaboration है हमें यहाँ पे correct statement बताना है एक बड़ाब आप यहाँ पे सोचिए कि कौन साइस का सही answer होगा देखो इसमें पहली बात तो यह है हमने इसके बार में discuss भी कहता कि international space decision रहना यह low earth orbit में है ना कि geosynchronous orbit में या geostation में तो इसका हमलब पहला statement गलत है second statement गलत इसलिए है क्योंकि इसमें China नहीं है, Canada है तो इसलिए second statement भी गलत है और हमें correct statement के बात कि गए तो इसका answer हो जाएगा अगर यहीं पे हमें यह पूछता कि incorrect statement कौन सा है तो इसका answer हो जाता see, UPSC के बार इस तरी के से पूछ लेती है तो धान रखना कि पूछा क्या है हमें next question है, Financial Action Task Force काफी news में रही है पहला statement यह दिया गया है कि इसको 1989 में G7 countries के द्वारा setup है, वो क्या गया था second statement यह कह रहा है कि इसका headquarter France के Paris में third statement यह है कि इंडिया है, वो FETF का member है अब देखो हम आपको बता थोड़ी informational आपने answer तो सोच लिया होगा starting में जो G7 group है ना यह actually word की जो top most advanced economy थी तो यह G8 के नाम से था इसमें Russia भी include था बट बाद में जो क्रीमय का भी कुछ time पहले issue हुआ था तो उस दुरान Russia को G8 से target दिया तो फिर यह G7 group है, वो रह गया था इदानका G7 में word की top most advanced economy है, वो आती है बिल्कुल सही है पहला statement कि यह 1989 में बनाय गया था G7 के दौर, क्योंकि इसका नाम G7 कर जाने पहले G8 था second statement भी सही है कि France में इसका headquarter है पेरिस में और third statement भी सही है कि India FETF का member है और India आपको बता है कि पाकिस्तान को blacklist में डलवाना चाहता है इसके अंदर कि वो terror funding को लगें, बट अभी पाकिस्तान को इसमें grey list में डाला गया है तो यह कुछ fact है जो धान रखने है अब देखते हैं आज ही हमारे जो news होगी वो सबसे पहला जो article है सबसे पहली news है वो आई है कॉमकासा agreement देखो जो कॉमकासा agreement है इसका मतलब communication, compatibility and security agreement जो कि इंडिया ने USA के साथ सायन किया है अब आपको यहाँ पे तीन-चार्ज जीजे धान रखनी है बेसिकली चार agreement है जो कि USA अपने जो close country है वो सकते हो कि जो strategic partner होते है उनके साथ सायन किया है बट USA ने अभी तक इंडिया के साथ तीन ही सायन किया है कौन-कौन से सायन किया है और कौन सा सायन नहीं किया यह important है UPSC यहाँ पे question पूछ सकती है कि कौन-कासा आपको बता है इसी बार इंडिया ने सायन है वो क्या था कौन-कासा का मतलब कहा है एक बार वो देख लिते हैं कौन-कासा का तक ज़िए ज़िए बेनिफिट इंडिया को यह होगा कि ज़िए आपको बता है कि जो आर्मी होती है मिलिटरी, नेवी, एरफोर्स वगरा होगी यह आपस में एक secure communication करती है ताकि किसी को भी उपनी बाचित का बता ना चले ताकि को उनको ट्रेग ना कर सके तो एक तरिके से जो military equipment है यह पिर आप ज़िए उनकी जो interoperability है यह पिर जो उनका communication है वो और ज़िदा secure host के इसके लिए इंडिया ने USA के साथ एग्रिमेंट सैन किया है इसमें USA जो technology है secure communication के लिए वो आर्मी, नेवी, एरफोर्स वगरा को प्रोवाइड करवाएगा मतलब real time data sharing वगरा को लेकिए तो एक तो इंडिया ने USA के साथ एक कॉमकासा agreement सैन किया कॉमकासा का मतलब क्या है वो हमने यहाँ पे देख लिया इसी के साथ यहाँ पे important बात है एक इंडिया ने सैन किया है GSO MIA यह GSO MIA का मतलब है General Security of Military Information Agreement यह भी इंडिया ने सैन किया यह 2016 में सैन किया था इसके साथ ही एक और है हो है LIMOVA LIMOVA भी इंडिया ने 2016 में सैन किया था यह था Logistic Accent Memorandum of Agreement इसमें क्या होगा कि USA और इंडिया है वो अपने जो naval base है ना इनको without military use है वो एक दूसरे के use है वो कर सकते है तो यह basically इंडिया ने तीन ने सैन कर रहे हैं तो कौमकासा है एक GMOA है GSO MIA और इस वरी एक है LIMOVA तो यह तीन तो इंडिया ने सैन कर रहे हैं एक है आपर BECA यह अभी तक इंडिया ने सैन नहीं किया है BECA का मतलब है Basic Exchange and Cooperation Agreement GEO Special Cooperation को लगिए तो यह जानक ना यह अभी तक इंडिया ने सैन नहीं किया है बाकी तीनों सैन कर लिए है तो UPSC पूछ सकते कि इंडिया ने अभी recently BECA सैन किया है नहीं भी BECA सैन नहीं किया है इंडिया ने लिमोवा जिश्मोवा और इसे के साथ ही कॉमकासा सैन किया है देखो वैसे USA जो कॉमकासा सैन करता है न इसका कॉमकासा का जो रियल फोम है वो तो है CISMOA CISMOA का मतलब Communication and Information on Security Memorandum of Agreement USA basically इस नाम से सैन है वो करता है इंडिया के लिए में कुछ Special Edition वगरा या Changes किया गे थे इस Agreement में CISMOA में और इसी के बाद इसका नाम चेंज करके इंडिया के साथ जो सैन किया है उसका नाम रखा गया है कॉमकासा तो आपको धान में रखना है वैसे तो normally US इस अपनी कंटीज है ना उनके साथ CISMOA सैन करता है बट इंडिया के साथ कुछ Special Condition थी इसलिए इंडिया ने फिर उसका नाम चेंज करके कॉमकासा कर दिया है तो ये दोनों फिक्ट आपको धान में रखना है UPC यहां पर सोड़ा Confuse अवो कर सकती है नेक्स हम आर्टिकल में यहां पर दगे हैं कि देखो अभी इस तो ने काफी सारे सेटलाइट लोंज की है तो UPC के बार मेज़तर फूलेंग वगरा में पूछ लेती है कि यह सेटलाइट कौन सा है क्या है परपस के लिए है तो हम देखते हैं पहला है यहां पर RISAT RISAT का मतलब राडार इमेज़िंग सेटलाइट देखो यह एक All Weather Earth Observation सेटलाइट है मतलब नाम से समझ में आ गया Earth को अब्जर्व करने के लिए Weather को स्टेडि करने के लिए एक सेटलाइट है तो यह धानम रखने RISAT सेटलाइट किसली है दूसरा है GISAT GISAT सेटलाइट है वो है Geo Imaging सेटलाइट जिसका काम के है Geo Imaging मतलब वो ही है कि Earth को अब्जर्व करने के लिए काम है वो करेगा disaster बगर है कोई भी सी कंडिशन हो था तीसरा है G-SAT G-SAT है देखो यह एक Communication Purpose का सेटलाइट है जो कि काफी हेवी भी होते है मतलब डिजिटल, ओडियो, डाटा, वीडियो, ब्रोडकास्टिंग, टीवी बगर के लिए इनके नॉमले इन G-SAT सेटलाइट का यूज है वो किया जाता है तो G-SAT है वो किसली है? Communication के लिए है यह उपर दोनों कोन से है? यह basically हम बोल सकते हैं कि Earth को Object करने के लिए है Study करने के लिए है तीसरा है I-RNS I-RNS है वो एक Navigation Satellite आपको बता है इंडिया ने इसमें साथ Satellite Loans किये थे और वैसे इसका नाम NAWIC भी है Indian Regional Navigation Satellite System तो यह आपको धान मकरना है एर्थ के 1500, सोरी हमारी इंडिया के जो 1500 किलोमेटर की रेडियस सब भार के countries हैं वहाँ तक इसकी भी रेंज़ा ना की ओल और वर्ड में इससे के साथ है कार्टो सेट कार्टो सेट जो Satellite Series है वो Indian Remote Sensing Program है मतलब एर्थ को अपजेव करने के लिए यह आपको धान मकरना है कार्टो सेटलाइट काफी न्यूज में भी रहते हैं तो यह important हो जाते हैं तो basically यहाँ पर हमने डिसकस करने का motto यह कि हमें पता हो कि कौन सा सेटलाइट किस purpose के लिए उज़ होता है अब हम यह देखते हैं कि DRD ने भी कुछ सेटलाइट लॉंज की हैं वो भी न्यूज में थे हैं एक तो था IMI-SET और एक था Microset R IMI-SET के बारे में हमने डिसकस क्या था कि Electromagnetic Imaging Satellite जो की radar signal होगे इसके साथ ही जो radar की location में अगर आओगे सेटलाइट है सेकिंड हो है Microset R Microset R वो भी Earth को अपजयो करने के लिए बट यह भी मैं लिए Military Use के लिए तो यह आपको धहन में रखना है कि IMI-SET और Microset R सेटलाइट है वो DRD ओ के दोरा डोलप किया गया है Military प्रबश के लिए नेक्स जो आर्टिकल है वो आए है कंडमल या कंडमाल हल्दी या टर्मेरिक को लेकिंग देखो अब इसका प्रोनाउंचेशन कंडमल भी हो सकता है या कंडमाल भी हो सकता है तो वो कोई important नहीं है बट हमें पता होना चेकि है क्या कंडमाल हल्दी की पर जाती है या टर्मेरिक की पर जाती है यह बेसिकली उडिचा से बिलोंग करती है और अब इसको जिए टेक है वो प्रोवाइट करवाएगा है अब देखो कुछ बस इंफोर्मेशन दीगे है कि इसका यह लो कलर होता है वो तो हमें बता ही है तो यह कुछ important नहीं है और हल्दी की जो medical value है वो काफी ज़्यादा होती है मदले अब इसका यूज है वो किया जाता है cosmetic purpose हो गया domestic purpose हो जो इसका यूज है वो किया जाता है तो हमें यह धानकनाग जो कंडमाल हल्दी की पर जाती है वो कहाँ पाई जाती है देखो वैसे तो इंडिया में जो maximum हल्दी की पर जाती है आप अब हल्दी का जो प्रोडेक्शन है वो साउथ इंडिया में ही होता है हम बात करें केरला हुआ, करनाटका, तमिलाडू इन स्टेट में जड़्दा हल्दी का प्रोडेक्शन होता है बट जो यह जीएट इह गया यह उडिसा की हल्दी को दिया गया तो यह थोड़ा अलग हो हो जाता है उडिसा के ने एक ट्राइब भी है, जिसका नाम है कंडमल ट्राइब उसके दोरा मेले सल्दी को प्रोडूस है वो किया जाता है तो इसको लखे कुछ छोटी सी इंफोर्मेशन दी तो हमने से कवर किया है नेक्स तो आर्टिकल है वो आया है AOS Index 19 को लखे देखो यह है इंडिया और ओस्टेलिया के बीच में एक maritime exercise है बस इतना ही important है AOS कामला आप बसे समझ सकते हो AUS मतलब Australia IND मतलब India EX का मतलब exercise तो बस यह धान रखना Australia इंडिया की exercise है और यह किस प्रवजगी यह maritime है मतलब हम बोल सकतने कि Navy exercise है यह important हो जाता है यहाँ पे इस बार यह विशाखा पटने में आयोजीत है वो की जा रही है Next जो आर्टिकल होए है Global Report on Food Crisis 2019 दखो जो Global Report on Food Crisis यह report है ना यह publish की गई है Food and Agriculture Organization और इसे के साथ ही World Food Program और EU के दोरा इस report में सबसे important data यह दिया गया है कि world में लगभग 53 country जैसी है जिनमें 113 million लोग ऐसे है जो अभी भी Food Security से मलब धूज रहे है मलब उनको Food Security प्राप नहीं है यह आप बोल सकते हो कि बहुत ही Extreme Level पे वो भूक मेरी का सिखार है यह आप एक data दिया गया है इसे के साथ इसमें यह जागए कि आठ ऐसी countries है जहां पर टू-थर्ड जो लोग है न वो भूक मरी यह आप बोल सकते हो कि खाने से बिडी तमल उनको खाना टाइम पे नहीं मिल पा रहा है उस आठ countries की बात यहां भी किए अफ़कानिस्तान हुआ Democratic Republic of Congo हो गया Ethiopia हो गया Nigeria हो गया South Sudan, Sudan, Syria और Yemen देख आपको पता है Sudan, Yemen इस वाल एरिया में तो वैसे ही Civil War चल रहा है तो आलत इनके मालिक रहाब हो गया है और अफ़कानिस्तान का भी सेम कुछ ऐसा ही सीन है तो यह धान रखना है कि इस Food Report में Manly character सामने आ है बाकि देखो Food and Agriculture जो organization है यह आपको बता है कि UN की एक Specialized Agency है तो इसके बारे हमने आर्टिकल भी डिसकस किया है तो देखो यह थी आज गी हमारी complete discussion अब एक बार जल्दी से हम रिवायज कर लेते हैं कि आज हमने कौन-कौन से आर्टिकल डिसकस किये सबसे पहले आज हमने कौन-कास agreement के बारे में जाना कि इंडिया ने USA के साथ कौन-कास agreement sign किया है जो की military purpose के लिए जो communication वे है वो provide करवाएगा फिर हमने ISO के दोरा जो satellite loans किया गया है कौन-कौन सा किस purpose के लिए वो डिसकस किये फिर हमने DRDो के satellite डिसकस किये EMI-set और Microset और satellite इसे के साथ हमने कंदमाल जो हल्दी की परजाती है उडिसा की इसको JTAG दिया गया है उसके बारे में डिसकस किया गया इसे के साथ हमने Australia और India की जो maritime exercise है इसके बारे में डिसकस किया है और last जो हमने डिसकस किया Global Report on Food Crisis 2019 के बारे में तो ये थी आज गी मारे डिसकसन फिलाल इतना है तो थेंक्यू थेंक्यू अन्वस फोर डिसकसन